नमस्कार दोस्तों श्वागता है आपका ब्रेन आउट में एक वार फिर से तो चलिए खोलते हैं अपने दिमाग के दर्वाजे और देखते हैं कि परसन नंबर 37 में क्या दिया हुआ है तो यहाँ पे लिखा हुआ है वेके मौल तो यहाँ पे जो परसन है वो अंग्रेजी मे लिखा हुआ है लिखा हिंदी में है लेकिन इन्होंने अंग्रेजी के सब्दों को हिंदी में लिख दिया तो वेक का मतलब होता है यहाँ पे पीड़ना और मौल का मतलब है यह जो हमें एक यहाँ पे कीड़ा दिखाई दे रहा है इसको यह बेलवेटी और मक्मली कीड़ा आपने कई बार देखा होगा इसकी चमकती हुई आखे होती है तो इसे कहते हैं मौल अंग्रेजी में तो हम इसको कैसे पिटेंगे तो जब इसको हम पकड़ते हैं वैसे पीटना नहीं चाहिए यह गिलत बात है किसी भी जानवर को किसी भी कीडे में कोड़े को हमें मारना नह चाहिए पर यह परसन है इसको हमें हल करना है तो हम देखते हैं कैसे हल करेंगे इसको जब हम पकड़ने की कोशिश करते हैं तो यह इधर से उधर भाग जाता है और हम अब इसको लेके आते हैं थोड़े के पास और फिर देखते हैं यह सही है या गलत तो हम रख देते हैं झाल झाल